कि एग्जैक्टली आपको रेफरेंस कैसे ऐड करना होता है। तो जैसे आप देख पा रहे हो ऊपर तीन हॉरिजॉन्टल लाइन है, उस पर आपको क्लिक करना है और फर्स्ट ऑप्शन आपका जो एफ एफ ए है, if you can see here, आपको एफ एफ ए ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे तो आपको आठवां option, eighth option list consumer reference का आएगा, आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देख पा रहे होंगे कि आपको कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको ऊपर में दिया हुआ है ऐड कंज्यूमर रेफरेंस। इस बटन पे जब आप क्लिक करोगे तो आपको कुछ इस तरह से एक फॉर्म ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो आपको फॉर्म ओपन होने के बाद सबसे पहले कंज्यूमर का नेम डालना रहता है, फिर आपको कंज्यूमर्स मोबाइल नंबर, मतलब वो इंटरनेशनल है या नेशनल है, पहले उस पर आप सेलेक्ट करोगे। देन आपको यहाँ पे उनका नंबर डालना रहेगा, जो नंबर आप इस्तेमाल करने वाले हो उनको एप्लीकेशन को डाउनलोड करवाने के लिए, ठीक है। तो आप वो नंबर यहाँ पे डाल सकते हो। फिर आपको ईमेल आईडी डालना रहेगा, अगर उनके पास कोई ईमेल आईडी है तो आप डाल सकते हो, नहीं तो आप इस कॉलम को छोड़ सकते हो, ठीक है। कंज्यूमर्स ईमेल आईडी मैंडेटरी नहीं है, ऑप्शनल है, ओके। देन आपका नेक्स्ट ऑप्शन है कंज्यूमर्स प्रेफर्ड लैंग्वेज, तो आप उस पर क्लिक करोगे तो आपको मल्टीपल लैंग्वेज का ऑप्शन आ जाएगा। आप हिंदी पे सेलेक्ट कर दो एंड देन कंज्यूमर का जेंडर क्या है, मेल है या फीमेल है, उस पर आपको क्लिक करना रहेगा। देन उसके नीचे में आपको दिखा रहा है कंज्यूमर स्टेट, आप उस पर क्लिक करोगे, जब सेलेक्ट स्टेट पे जब क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे मल्टीपल स्टेट्स के नाम आ जाएंगे, सारे ही स्टेट के नाम आपको यहाँ पे दिखाएंगे। तो जो आप वो आपका स्टेट है, जो आपका राज्य है, उस पर आप क्लिक कर सकते हो, एनीथिंग। जैसे मैंने यहाँ पे कर्नाटक पे क्लिक किया है, तो अब आपको सिटी जो आएंगे वो कर्नाटका के ही आएंगे। अगर मैं सिटी पे क्लिक करता हूँ नीचे के ऑप्शन में, तो मुझे सारे के सारे जो कर्नाटक के सिटी हैं उनका लिस्ट आ गया। तो मैं अभी बैंगलोर सिटी पे क्लिक कर रहा हूँ और अगर मैं सबमिट करूँगा, नीचे में जो बटन है अगर आप देख पा रहे हो, जब मैं यहाँ पे सबमिट करूँगा तो जो भी रेफरेंस आप ऐड करोगे वो आपका नीचे में शो करेगा। इफ़ यू कैन सी यहाँ पे, सो गाइस जैसे आप देख पा रहे हैं कि मैंने अपने नाम से ही एक रेफरेंस ऐड किया था। अब जो भी आपका रेफरेंस ऐड हो जाएगा, आपको उस नाम पे जो आपको ब्लू कलर में दिखा रहा है लिंक जैसा, उस पर क्लिक करना है। जब आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे पूरा प्रोफाइल उनका ओपन होके आ जाएगा, जो भी आपने रजिस्ट्रेशन में फिल किया होगा, ठीक है। जो भी आपने फॉर्म में फिल किया होगा वो सब कुछ यहाँ पे आपको शो करेगा। उनके नाम के नीचे कंज्यूमर आईडी क्रिएट हो जाएगा एंड आपका एचआरएम नंबर जो रहेगा वो यहाँ पे शो करेगा, ओके। एंड नीचे में आप देख सकते हो कि सारे डिटेल्स जो आपने एंटर किए थे वो सब कुछ यहाँ पे विजिबल है, ओके। All the best.